प्रभात बच्चों, मैं खुशबू शर्मा आज की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम पढ़ेंगे लघु कथा। लघु कथा लघु कथा शब्द का निर्माण लघु और कथा से मिलकर हुआ है। अर्थात लघु कथा गद्य की एक ऐसी विधा है जो आकार में लघु है, अर्थात छोटी है और इसमें कथा तत्व विद्यमान है। अतः हम कह सकते हैं कि लघुता ही इसकी मुख्य पहचान है। कथा विधा की संक्षिप्त अभिव्यक्ति का नाम ही लघु कथा है। अर्थात क्षण विशेष में उपजे भाव या घटना के प्रमाण की अभिव्यक्ति ही लघु कथा है। जिस प्रकार उपन्यास खुली आँखों से देखी गई घटनाओं का, परिस्थितियों का संग्रह होता है, उसी प्रकार कहानी दूरबीन दृष्टि से देखी गई किसी घटना या कई घटनाओं का वर्णन होती है। इसके विपरीत लघु कथा के लिए हम माइक्रोस्कोपिक दृष्टि की आवश्यकता होती है, अर्थात पूरे जीवन की कहानी का नाम उपन्यास है, जीवन के एक भाग की कहानी का नाम कहानी है और जीवन के एक क्षण की कहानी का नाम लघु कथा है। लघु कथा को हम आशु कथा, अणुकथा, पोस्ट कार्ड कथा, हथेली कथा, पाम स्टोरी, छोटी कहानी भी कहते हैं। बच्चों, उपन्यास और कहानी की तरह ही लघु कथा में भी छह प्रकार के तत्व होते हैं। कथानक, पात्र, संवाद, कथोपकथन, भाषा शैली, उद्देश्य और वातावरण। इसी तरह से बच्चों, लघु कथा की भी चार अवस्थाएँ होती हैं। आरंभ, आरोह, चरम और अंत। बच्चों, लघु कथा लिखते समय हमें निम्न बातों का ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है। लघु कथा की कहानी प्रस्तुत करने से पहले उसके घटनाक्रम की निरंतरता पर ध्यान देना जरूरी है। निरंतरता का मतलब है घटना का क्रम अनुसार होना। लघु कथा में कथात्मकता के गुण का होना आवश्यक है। कथात्मकता का अर्थ होता है कहानी कहने का तरीका। कहानी में कथ्य का अर्थात कहानी का होना जरूरी है। बिना कहानी के कोई भी लघु कथा पाठकों को अपनी ओर आकर्षित नहीं करती है। लघु कथा के संवाद जो है बच्चों, वो प्रभावी और पात्रों के अनुकूल होने चाहिए। लघु कथा तभी अच्छी मानी जाती है जब वह अंततः पाठकों में जिज्ञासा और रोचकता पैदा करे। अर्थात ऐसी लघु कथा होनी चाहिए जिससे पढ़ने वाले के मन में रोचकता, जिज्ञासकता का भाव उत्पन्न हो। लघु कथा लिखते समय हमें शब्द सीमा का भी ध्यान रखना है बच्चों, क्योंकि इसका नाम ही है लघु कथा, अतः लघु कथा संक्षिप्त होनी चाहिए।
लघुकथा लिखते समय हमें शब्द सीमा का ध्यान रखना है। लघुकथा संक्षिप्त होनी चाहिए। लघुकथा का अंत अत्यंत ही प्रभावशाली और विचारोत्तेजक होना चाहिए। शीर्षक कहानी को परिभाषित करता हो ऐसा होना चाहिए। पात्रों की संख्या पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता होती है। लघुकथा लेखन का उद्देश्य बच्चों बच्चों में रचनात्मकता को बढ़ाना है। बच्चों में रचनात्मक क्रिया जो होती है, रचना करने की जो अभिव्यक्ति करने की बात होती है, उसे बढ़ाना होता है तथा जो कथा है वह शिक्षाप्रद हो तथा नैतिक शिक्षा को प्रेरित करने वाली होनी चाहिए। धन्यवाद। इसी के साथ बच्चों, आज हमने लघु कथा के विषय में जाना। आशा है आपको लघु कथा के विषय में किस तरह से लिखना है और लघु कथा क्या होती है और लघु कथा को लिखते समय किन बातों का ध्यान देना है, यह आपने समझा होगा। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।